Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग जानेंगे सोशल साइंस से 15 क्वेश्चंस, यानी आपके SST यानी सोशल साइंस से यहाँ 15 क्वेश्चन होंगे। ये सभी क्वेश्चन ना केवल CTET के लिए बल्कि राज्य में जितनी भी टेट की परीक्षाएं होती हैं उसके लिए महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। ओके, तो पहला क्वेश्चन को आप जान लें। आंध्र क्षेत्र में वंदे मातरम, यहाँ गौर करें, वंदे मातरम आंदोलन को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता था? एक नंबर में खिलाफत, दो नंबर में असहयोग, तीन नंबर में स्वदेशी, चार नंबर में सविनय अवज्ञा। आप इस प्रश्नों को समझें, उसके बाद इसका उत्तर दें। Okay, its answer is third, यानी स्वदेशी। मैं आपको बता दूं कि 1905 में यानी 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध में हुए आंदोलन स्वदेशी के नाम से जाने जाते हैं। यह आंदोलन बंगाल में सर्वाधिक प्रभावशाली था। ओके, आप फर्स्ट नंबर का उत्तर जान गए। आप सब सेकेंड नंबर के क्वेश्चन को जाने, क्या क्वेश्चन कह रहा है। ओके, निम्नलिखित में से किस विदुषी ने स्त्री और पुरुष के बीच सामाजिक अंतरों की आलोचना पर आधारित पुस्तक स्त्री पुरुष तुलना का लेखन किया था? एक नंबर में रास सुंदरी देवी, दो नंबर में पंडिता रमाबाई, तीन नंबर में बेगम रोकेया और चार नंबर में ताराबाई शिंदे। आप प्रश्नों को समझें, उसके बाद इसका उत्तर दें। Okay, its answer is 4, यानी ताराबाई शिंदे। यानी मैं बता दूं, ताराबाई शिंदे पुणे की एक महिला थी जिन्होंने घर पर ही रहकर शिक्षा प्राप्त की थी। ठीक है, ताराबाई शिंदे क्या की थी? घर पर ही रह-, रहकर शिक्षा प्राप्त की थी और उन्होंने स्त्रियों की दयनीय दशा का वर्णन करने वाली पुस्तक लिखी जिसमें स्त्री पुरुष का तुलना किया गया है। Okay, come to the third number question. Third number question क्या कह रहा है? बेगम हजरत महल ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह भड़काने में निम्नलिखित में से किस नगर में सक्रिय भाग लिया? आप बेगम हजरत महल का नाम सुने होंगे, इतिहास के किताबों में बेशक पढ़े होंगे, तो आप इस प्रश्न का उत्तर दें। मैं आपको ऑप्शन बता दे रहा हूं। एक नंबर में इलाहाबाद, दो नंबर में कानपुर, तीन नंबर में लखनऊ और चार नंबर में फैजाबाद। यानी बेगम हजरत महल ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह भड़काने में निम्नलिखित में से किस नगर में सक्रिय भाग लिया? Okay, its answer is third, Lucknow.
देखिए, इन्होंने अवध की बेगम के नाम से जाना जाता है। किन्हें जाना जाता है? बेगम हजरत महल को किस नाम से जाना जाता है? अवध की बेगम के नाम से जाना जाता है। ये, ये जो प्रभाव था इनका, बेगम हजरत महल का, ये भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थी। यह लखनऊ के नवाब वाजिद अली खान की पत्नी थी। ओके, और ये उस समय का दौर था, किस समय का दौर था? 1857 का दौर था। ओके, इसे भी आप जाने, ये कब का दौर था? 1857। उस समय अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चल रही थी। Okay, come to the 4 number question. निम्नलिखित में से किस अधिनियम एक्ट के अंतर्गत भारतीय प्रशासन को ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को स्थानांतरित किया गया? ओके, यहाँ पर आपको एक्ट बतानी है। भारतीय प्रशासन को ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को स्थानांतरित किया गया। एक नंबर में है 1868 का अधिनियम, दो नंबर में 1833 का अधिनियम, तीन नंबर में 1858 का अधिनियम और चार नंबर में 1861 का अधिनियम। ओके, प्रश्नों को समझें, उसके बाद आप इसका उत्तर दें। आप हमें इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। Okay, its answer is third, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा? थर्ड, यानी थर्ड में क्या है? 1858। देखिए क्या हुआ था, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर मैं और थोड़ा लिख देता हूँ, यानी सेकेंड अगस्त को 1858 को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सत्ता हस्तांतरण के लिए पार्लियामेंट में एक बिल पास किया गया। इ-, इसमें वायसराय का पदवी आरंभ किया गया। इसमें वायसराय की पदवी आरंभ की गई थी, इसे भी आप याद रखें, सेकेंड अगस्त नाइनटीन एटीन फिफ्टी एट को। Okay, come to the fifth number question. मध्यकालीन असम में पाइक निम्नलिखित में से क्या थे? पाइक के बारे में पढ़े होंगे एनसीईआरटी की पुस्तकों में। ओके, यहाँ समझे हम, असम में पाइक निम्नलिखित में से क्या थे? एक नंबर में अनिवार्य सेना के सदस्य, दो नंबर में बलात् मजदूर, तीन नंबर में बगान में काम करने वाले मजदूर और चार नंबर में पानी लाने वाले। अब प्रश्नों को समझें, उसके बाद इसका उत्तर दें, 5 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is second, मैं आपको बता दूं, अहोम राज्य बंधक मजदूरों पर निर्भर था। वे जिन्हें राज्य के लिए कार्य करने के लिए विवश किया जाता था उन्हें पाइक कहा जाता था। जिन व्यक्तियों को काम करने के लिए विवश किया जाता था उन्हें क्या कहा जाता था? पाइक कहा जाता था। ओके, यहाँ पर उत्तर हो जाएगा मजदूर यानी बलात् मजदूर, यानी मजदूरों को असम में मध्यकालीन समय में पाइक कहा जाता था। Okay, come to the six number question. Okay okay, six number question क्या कह रहा है इसे भी आप जान लें। मृदा के कौन से गुण का निर्धारण जनक चट्टान करती है? एक नंबर में रासायनिक गुण, परम पारगम्यता एवं संरचना, इसके प्रोनाउंसिएशन को आप देख लेंगे। दो नंबर में अपक्षय की दर और खाद मिट्टी, तीन नंबर में मृदा की मोटाई और चार नंबर में मृदा का जमाव। ओके, आप इसमें बताएं, सिक्स नंबर का उत्तर दें आप। Okay, its answer is first, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा? रासायनिक गुण, पारगम्यता एवं संरचना। जनक चट्टान संरचना, टेक्सचर, रंग, उत्पादकता आदि का निर्धारण करती है। ओके, सिक्स नंबर क्वेश्चन को आप जान लिए। आप सेवन नंबर क्वेश्चन को जानें। धरातल के निकट पाए जाने वाले खनिजों को साधारणतया खोद कर निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? आप प्रश्न को समझ रहे हैं? खनिजों को साधारणतः खोद कर निकालना, कहाँ पर? धरातल के निकट पाए जाने वाले खनिजों को साधारणतः खोद कर निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एक नंबर में सिंटर, दो नंबर में उत्खनन, तीन नंबर में निस्तापन और चार नंबर में विवृत खान खनन। आप प्रश्नों को समझें, उसके बाद इसका उत्तर दें। ओके, देखिए मैं आप बता दूं कि मैंने प्लेलिस्ट में दो वीडियो डाली है सोशल साइंस की CTET के लिए, आप उसे जरूर देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। ओके, सेवन नंबर का आप उत्तर दें। Okay, its answer is second, यानी सेकेंड में क्या हो जाएगा? उत्खनन। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? उत्खनन। पर्वतीय स्थलों से चट्टानों को निकालना एवं पत्थर तोड़ने वाली मशीन में डालकर उत्खनन का एक उदाहरण है। Okay, come to the eight number question. दुनिया की प्राचीनतम चट्टानें निम्न में से कहाँ स्थित है? यानी सबसे पुराना चट्टान। एक नंबर में हवाई द्वीप, दो नंबर में पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, तीन नंबर में दक्षिण अफ्रीका और चार नंबर में दक्षिण भारत। यहाँ पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है। ओके, आपको बतानी है दुनिया की प्राचीनतम चट्टानें। एट नंबर का आप उत्तर दें। Okay, its answer is second, यानी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया।
ओके, यानी ये जो चट्टाने हैं, ये चट्टाने 4.4 बिलियन वर्ष पुरानी है। इसे भी आप ध्यान दें, कितनी वर्ष पुरानी है? 4.4 बिलियन वर्ष पुरानी है। Come to the 9 number question. 9 number question को भी आप जान लें। कच्चे माल को अधिक मूल्यवान उत्पाद में बदलने वाली क्रिया को क्या कहा जाता है? एक नंबर में तृतीयक क्रिया, दो नंबर में प्राथमिक क्रिया, तीन नंबर में द्वितीयक क्रिया, चार नंबर में आर्थिक क्रिया। यानी यहाँ आपको पता नहीं कच्चे माल को अधिक मूल्यवान उत्पाद में बदलने वाली क्रिया को क्या कहा जाता है। अब 9 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third, द्वितीयक क्रिया। यानी द्वितीयक क्षेत्र की क्रिया में कच्चे माल से उपयोगी वस्तुओं का निर्माण किया जाता है। सही प्रकार के निर्माण संबंधी गतिविधियां इसी क्षेत्र में सम्मिलित है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? द्वितीयक क्रिया। Okay, come to the 10 number question. 10 number question को जाने। 10 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? अपेची और क्रो निम्न में से क्या है? इसे भी आप समझें। एक नंबर में पर्यावरण पर वृत्तचित्र, दो नंबर में उत्तरी अमेरिका के कबीले, तीन नंबर में कीनिया के घुमंतु खानाबदोश और चार नंबर में अमेरिका के म्यूजिक बैंड 201। ओके, अमेरिका के music band 201। Okay, its answer is second, उत्तरी अमेरिका के कबीले। यानी अपेची और क्रो जो है यह उत्तरी अमेरिका कबीले जो पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं। ओके, आप प्रश्नों को समझ गए, उत्तर भी इसका आप जान गए। हम लोग आगे जानेंगे क्वेश्चन को। 11 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? न्यूनतम वेतन अधिनियम, इसे भी आप गौर करें। न्यूनतम वेतन अधिनियम, पहला ऑप्शन क्या है? संगठित क्षेत्र के केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए। ओके, द्वितीय क्या कह रहा है? निश्चित करता है कि मजदूरों को न्यूनतम वेतन मिलना चाहिए। तीन नंबर पॉइंट क्या कह रहा है? निश्चित करता है कि वेतन एक निश्चित न्यूनतम से कम नहीं होना चाहिए। और चार नंबर पॉइंट क्या कह रहा है कि नियोगकर्ताओं को कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन निश्चित करने की छूट देता है। आप 11 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third, निश्चित करता है कि वेतन एक निश्चित न्यूनतम से कम नहीं होना चाहिए। इस कानून का उद्देश्य सभी कर्मचारियों को विशेषतः खेती कार्यों में लगे मजदूरों, निर्माण कार्य में लगे मजदूरों, कारखाने कर्मचारी, घरेलू नौकरों आदि के हितों का संरक्षण करता है। न्यूनतम वेतन अधिनियम कौन करता है? न्यूनतम वेतन अधिनियम। Okay, come to the twelve number question. Twelve number question क्या कह रहा है? संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता के कारण किसी अयोग्यता को लागू करना कानून के अनुसार एक दंडनीय अपराध होगा? देखिए, आप अनटचेबिलिटी के बारे में पढ़े होंगे। अनटचेबिलिटी के कारण किसी अयोग्यता को लागू करना कानून के अनुसार एक दंडनीय अपराध होगा। एक नंबर में अनुच्छेद 28, दो नंबर में सॉरी यहाँ पर ये आपका टू नंबर होगा और यहाँ थ्री होगा और यहाँ फोर होगा। ओके, एक नंबर में है अनुच्छेद 28, दो नंबर में अनुच्छेद 17, तीन नंबर में अनुच्छेद 15 और चार नंबर में अनुच्छेद 21। आप इस प्रश्न का उत्तर दें। Okay, its answer is second, यानी इसका उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 17, यानी अनुच्छेद 17 में अनटचेबिलिटी का वर्णन है। Okay, come to the thirty number question. Thirty number question क्या कह रहा है? भारत में असमानता का मुख्य कारण क्या है? इसे भी आप गौर करें। भारत में जो अनइक्वलिटी है उसका कारण क्या है? एक नंबर में लिंग, दो नंबर में गरीबी, तीन नंबर में धर्म, चार नंबर में जाति। ओके, आप थर्टी नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is second, गरीबी। देख, गरीबी तथा संसाधनों की कमी के कारण बहुत सारे लोग भारत में असमानता का जीवन जीते हैं। Come to the forty number question. Forty number question क्या कह रहा है? फोर्टी नंबर क्वेश्चन को भी जान लें। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, एक नंबर में न्यायपालिका को संसद द्वारा लागू कानून को निरस्त करने की शक्ति प्रदान करता है। दोनों नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। और तीन नंबर में संविधान संशोधन द्वारा स्वयं को सुधारने के विषय में है। और चार नंबर में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 को निष्कासित करता है। आप प्रश्न को समझे, उसके बाद इसका उत्तर दें। Okay, its answer is second. देखिए, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। यदि नागरिक यह अनुभव करे कि राज्य सरकार द्वारा उनके किसी भी मौलिक अधिकार का हनन हुआ है, तो वे संवैधानिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत अदालत द्वारा अदालत का दरवाजा खटखटा सकते हैं, यानी अदालत के द्वार पर वो जा सकते हैं। ओके, तो आप संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भी जान गए, इसके उत्तर को भी आप समझ गए। ओके, हम लोग फिफ्टी नंबर क्वेश्चन को जानेंगे। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? फिफ्टी नंबर क्वेश्चन को आप एक बार देखें। दलित और आदिवासी लड़कियों द्वारा स्कूल छोड़ने की दर सबसे अधिक है। एक नंबर में शिक्षा का लाभ लड़की के अनुसार लड़की के ससुराल वालों को मिलने के कारण। यहाँ मैं फिर से एक बार ऑप्शन पढ़ देता हूँ। शिक्षा का लाभ लड़की के ससुराल वालों को मिलने के कारण। दो नंबर पॉइंट को आप जाने, क्योंकि उनके माता पिता शिक्षा को महत्व नहीं देते। तीन नंबर पॉइंट क्या कह रहा है? गरीबी और सामाजिक भेदभाव के कारण। और चार नंबर में लड़कियों के लिए अलग स्कूल नहीं मिलने के कारण। अब इस प्रश्न को समझें। दलित और आदिवासी लड़कियों द्वारा स्कूल छोड़ने की दर। ओके, आप इसका उत्तर दें। Okay, its answer is third. इसका उत्तर क्या हो जाएगा? गरीबी और सामाजिक भेदभाव के कारण। देखिए, अधिकतर परिवार गरीबी के कारण शिक्षा का खर्च नहीं उठा सकते, इसे तो आप भली भांति जानते हैं। एवं बच्चे सहयोगी बालकों और शिक्षकों का भेदभावपूर्ण व्यवहार देखकर स्कूल छोड़ देते हैं। ओके, आप 15 क्वेश्चन को जान लिए। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।